सी बात है, मेरी तरह आप सभी को भी हर महीने किसी न किसी भुगतान के लिए पैसे उधार लेने की ज़रूरत पड़ती ही होगी। और अगर आपके साथ भी ऐसा है, आपके पास कोई Credit Card नहीं है, क्योंकि Credit Card के लिए इनकम का प्रूफ चाहिए होता है, अगर Credit Card नहीं है तो इस क्रेडिट लोन को आप ले सकते हैं बिना किसी document के और बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के। ना ही कोई document और ना ही किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा कॉस्ट यहाँ पे देना होगा इस लोन को इस्तेमाल करने के लिए। एप्लीकेशन को फ़ोन में इंस्टॉल करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको एलिजिबिलिटी चेक करनी होगी और जितने भी पार्टनर मर्चेंट्स हैं इनके ज़रिए जो भी इस्तेमाल आप करते हैं, अगर वो एलिजिबिलिटी आपके इस लोन के ऊपर है तो आप इस लोन को सिर्फ और सिर्फ कुछ मिनटों के अंदर ले सकते हैं। कमाल की बात यह है कि आपको यहाँ पे 15 डेज तक विदाउट इंटरेस्ट ये लोन मिलने वाला है। आइए कुछ इसके हाईलाइट्स दिखाता हूँ। हालांकि ये किसी भी तरीके का प्रमोशन नहीं है, बस आपकी जानकारी के लिए ये अपडेट आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। आपको अभी तक लोन नहीं मिला कहीं से भी तो आपको बहुत ही बेस्ट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। सिंपली आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है ऐप्स गुरुजी, एक साथ लिखिए, एक साथ लिखिए, सर्च करिए। सर्च करने के साथ आपको ये वेबसाइट दिखाई देगा। सिंपली आपको इस पर करना है टैप। टैप करने के बाद आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि ढेरों ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिनके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आप लोन ले सकते हैं। और मैक्सिमम लोन एप्लीकेशन में सिर्फ आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड का इस्तेमाल करना होगा। पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का लोन आप घर बैठे अपने फ़ोन की मदद से किसी भी इमरजेंसी में बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। इस लोन को आप लगभग एक हज़ार रुपये से लेकर लगभग ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक का जो है ये लोन आप बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। फिफ्टीन डेज विदाउट इंटरेस्ट आप इस लोन को इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर आप इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको उसे ईएमआई या फिर इंटरेस्ट के ऊपर रीपेमेंट करना होगा। इस लोन के लिए आपको किसी भी तरीके का हिडन कॉस्ट नहीं लगता है और ना ही कोई गारंटी, सिक्योरिटी या फिर किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ देने की ज़रूरत होती है। पूरे ऑल ओवर इंडिया में चाहे आप किसी भी जॉब प्रोफेशन में हो, मेल हो या फीमेल हो, आप सभी बस कुछ मिनटों के अंदर ये लोन बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। सबसे पहले तो बता दूं कि ये लोन एक्चुअल में है क्या। ये लोन HDFC द्वारा प्रोवाइड किया जाने वाला Flexipay है, जिसे आप pay later लोन कह सकते हैं। buy now pay later ये लोन है जो कि आपको कैश लोन प्रोवाइड नहीं करता है। जितने भी इनके मर्चेंट्स हैं, जितने भी टाई अप मर्चेंट हैं, वहाँ पे आप इस लोन को 15 डेज विदाउट इंटरेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे वो आपको फ्लिपकार्ट के ऊपर शॉपिंग करना हो, मिंत्रा के ऊपर शॉपिंग करना हो या फिर अपने लिए कोई टिकट बुक करना हो, ऐसे बहुत सारे काम जो कि आप इस लोन की मदद से कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस लोन को कहाँ कहाँ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आप Flipkart, Rent Mojo, Make My Trip, Zolo Stays, Properties, Intermiles, ऐसे ढेर सारे ऑनलाइन ब्रांड्स हैं या फिर ऐसे कंपनीज हैं जहां पे आप इस लोन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल रिचार्ज करने के लिए भी आप इस Flexipay को इस्तेमाल कर सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर आपको कंप्लीट डिटेल दिखाई दे रहा होगा। मेरे हिसाब से मैक्सिमम लोग, 99% लोग इन सभी सर्विसेज को ऑनलाइन इस्तेमाल करते होंगे। अब बात आती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, और जैसा कि मैंने आपको बताया HDFC bank के अंदर आपका अकाउंट होना चाहिए, तभी आप flexi pay buy now pay later loan के लिए एलिजिबल होंगे। आपका सिविल स्कोर ठीक होना चाहिए, आपका जो भी नंबर आपके HDFC bank account के अंदर लिंक है उसका आप इस्तेमाल करके शॉपिंग करेंगे, और आपका वो सेविंग अकाउंट अगर अच्छे से मेंटेन है, आप मिनिमम बैलेंस रखते हैं, तो आपको 100% Flexipay लोन का अप्रूवल मिल जाएगा बहुत ही आसानी से। इस लोन को इस्तेमाल करने के लिए आप ये भी चेक करेंगे कि आप जहां पे भी इस्तेमाल करने वाले हैं इस लोन को, वो मर्चेंट इनके पार्टनर मर्चेंट के इस लिस्ट में शामिल है या नहीं। अब बात आती है डॉक्यूमेंटेशन की। HDFC bank flexi loan के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, ना ही कोई आधार ना ही कोई पैन। वो इसलिए क्योंकि जब आप सेविंग अकाउंट इस्तेमाल करते हैं तो आप वहाँ पे केवाईसी के लिए सारा डॉक्यूमेंटेशन पहले ही कर चुके हैं, और इसके एवज में आपको यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई भी डॉक्यूमेंट इस लोन के लिए नहीं देना होता है। बस आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी होती है, जो कि आप जहाँ पे भी खरीदारी कर रहे हैं वहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फीड करके एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे आपको फ़ी और चार्जेस क्या लगने वाले हैं। तो किसी भी तरीके का ज्वाइनिंग, सालाना या फिर कोई और एक्टिवेशन फ़ी आपको नहीं देना होगा। 15 डेज विदाउट इंटरेस्ट, लेकिन उसके बाद रीपेमेंट करने के ऊपर आपको 28% का सालाना इंटरेस्ट पे करना पड़ सकता है। जब आप इस लोन को रीपेमेंट टेन्योर के बाद पेमेंट करते हैं तो प्रोसेसिंग फ़ी भी आपको कई बार देखने के लिए मिलेगा, पेनल्टी देना होगा अगर आप रीपेमेंट समय पे नहीं करते हैं। जीएसटी आपको यहाँ पे 18% लगने वाला है सभी चार्जेस के ऊपर, जैसा कि यहाँ पे गवर्नमेंट का रूल है। सो, कुछ इस तरीके से आपको अचानक से कभी ज़रूरत पड़ती है लोन की, तो इस नए लोन सर्विस को आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि HDFC द्वारा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। लेकिन लोन सर्विस सिर्फ अभी उन्हीं कस्टमर्स के लिए अवेलेबल है जो कि HDFC के अकाउंट होल्डर हैं और वो अच्छे से अपना अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं। उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। अचानक से जब भी आपको पैसों की ज़रूरत होगी ये लोन सर्विस आपकी हेल्प करेगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट के अंदर बताइए। वीडियो से जुड़ा कोई भी क्वेरी हो आपके मन में आप नीचे कमेंट करिए, मैं आपके उन क्वेरीज को जरूर सॉल्व करूँ। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।